किसी सदी में बेशक हम टेकनोलिजी के लिहाद से मजबूत हो रहे हैं, लेकिन शारीरिक रूप से उतने ही कमजोर होते जा रहे हैं, जिसकी सबसे वड़ी वज़ा है हमारी देंचर्या, जीवन शैली, फास्ट हूड और खान पान की बिगड़ती आदरत, डाइबेटिस बार के दस कारणों में से एक होगा, हमारा मकसद आपको डराना नहीं, बलकि आगाह करना है, केंदर सरकार की किलनिकल एंथ्रोपोमेट्रिक एंड बायो केमिकल सर्वे रिपोर्ट 2015 के चौकाने वाले आंकड़े सामने आये हैं, राजिस्थान में 100 में से औसतन 9.5 लोग, प्री 80,000 लोग और डायबेटेज की समस्या है, हाला के रिपोर्ट 18 साल से अधिक उमर के लोगों की है, जबके चिकत्सा विभाग के मताबिक इससे कम उमर के बच्चों तक में शुगर लेवल जादा रहा है हैरानी की बात ये है, कि अधेड और बुज़ूर्गों के साथ-साथ आपके शोर आवस्ता में भी डायवेटेज के केसेज सामने आ रहे हैं रिपोर्ट के मताबिक, दो फिस्ती यानि की जिले के 45,000 के करीब पुरुशों और महिलाओं का शुगर लेवल 150 से जादा है इनमें आधे तो 300 के करीब हैं, विशे सग्यों की माने तो पुरुशों में 30 से 40 के उमर के बेच इस रोग के अधिक संभावनाय बनी रहती है अगर चूरू जिले की बात करें तो सर्वे रिपोर्ट के उनसार 1.85 लाख लोग हैं वो प्री डियविटिक स्टेज में है आने वाले समय में इन लोग्यों के डियविटिक लोगी होने की समाना अधिक है भारत में 6.5 करोड लोग डियविटिस से ग्रस्थ हैं जबकि 7.5 करोड लोग मधुमे की पुर्वा वस्था में हैं प्री डियविटिस की स्टिती से गुजर रहे लोगों में हिर्द्य घात और अघात जैसे बिमारियों का खत्रा लगतार बढ़ रहा है यहीं वज़ा है कि अगर समय रहते हमने अपने खान पान पर कंट्रोल नहीं किया तो जिन्दगी भर पच्टाना पड़ सकता है